आज साबूदाने से बनाएंगे ऐसा टेस्टी स्नैक्स जो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. मेरा नाम शिल्पी है और आज मैं अपने किचन में sabudana की एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जिसे आप चाय के साथ स्नैक्स के रूप में ले सकते हैं। बच्चों को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। अक्सर इस तरह के स्नैक्स बच्चे मार्केट से ख़रीद कर लाते हैं, लेकिन आज इस स्नैक्स को हम घर पे तैयार करेंगे। तो इसे तैयार करने के लिए सबसे पहले मैंने sabudana लिए है। Sabudana मैंने मीडियम साइज़ वाले लिए हैं, आप छोटे बड़े कोई सा भी ले सकते हैं। अब इसे हमें ग्राइंड कर लेना है मिक्सी बोल में। तो मैं इसे ग्राइंड कर लेती हूँ और इसका एक बारीक पाउडर तैयार कर लेंगे। इसे ज़्यादा बारीक नहीं करना है, बस जितना ये बारीक हो सकता है उतना इसे बारीक कर लीजिए। जैसे सूजी या रवा होता है बस उतना ही बारीक इसे कर लेना है। तो मैंने इसे बारीक कर लिया है और एक बाउल में इसे डाल लेंगे हम। अब हमें दूसरा इंग्रेडिएंट्स में मैंने यहाँ दो आलू लिए हैं। ये दोनों आलू कच्चे हैं और इनके छिलकों को मैंने उतार लिया है, अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। इसे छोटे-छोटे पीस में कट कर लेना है ताकि ये आसानी से ग्राइंड हो सके, वरना अगर आप इसी तरह से आलू डाल देंगे तो ये अच्छे से ग्राइंड नहीं होगा और बारीक नहीं होगा। तो इसका हमें बारीक पेस्ट तैयार करना है, इसलिए मैंने इन्हें छोटे-छोटे पीस में कट कर लिया है। अब इसे हम मिक्सी बॉल में डालेंगे। साथ ही हमें यहाँ मुट्ठी भर बादाम इसमें ऐड करना है। इन बादाम को मैंने भूना नहीं है, ये कच्चे बादाम हैं। साथ में यहाँ पे पाँच से छः लहसुन की कलियाँ मैंने इसमें ऐड की है। आप अगर इसे स्किप करना चाहें तो स्किप कर सकते हैं। अब इसमें पानी ऐड मैंने नहीं किया है क्योंकि आलू में ऑलरेडी मॉइस्चर होता है। तो पेस्ट हमारा तैयार हो चुका है। अब हमें sabudana का जो हम लोगों ने पाउडर तैयार किया है उसे ले लेना है। इस आलू के पेस्ट को इसमें ऐड करना है, लेकिन उससे पहले एक छन्नी की हेल्प से इसे छान लेना है ताकि गलती से अगर आलू के छोटे-छोटे टुकड़े वगैरह रह गए हों वो आसानी से निकल जाए। तो हम इसे अच्छी तरह से छान लेंगे। एक स्पून की हेल्प से इसे मिलाते रहना है और ये अच्छी तरह से अपने आप छन जाएगा। इस स्नैक्स को आप बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी तैयार कर सकते हैं। तो देखिए आलू हमारा छन चुका है। अब दोनों मिक्सचर को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इस पेस्ट में हम लोगों ने साबूदाने का यूज़ किया है जो कि बहुत ही ज़्यादा पानी को एब्जॉर्ब करेगा। तो हमें इसमें अलग से पानी को ऐड करना है। लगभग दो से ढाई कप मैंने इसमें पानी एक्स्ट्रा ऐड किया है। और इसका कुछ खास मेज़रमेंट नहीं है आपको कितना पानी यूज़ करना है, क्योंकि आपका ये आपके साबूदाने के ऊपर डिपेंड करता है, छोटी वाली sabudana है या बड़ी वाली है या मीडियम साइज़ की है। वो जितना पानी एब्जॉर्ब कर ले, आपको बस इस तरह से इसका पेस्ट तैयार कर लेना है और पाँच से दस मिनट के लिए इसे रेस्ट कर लेना है। और देखिए रेस्ट करने के बाद ये और भी पानी एब्जॉर्ब करने लायक है। तो मैंने इसमें ऊपर से आधे से एक कप पानी और ऐड किया है और इसका एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लिया है। आपको ना ही इसे ज़्यादा गीला करना है और ना ही इसे ज़्यादा टाइट रखना है। इस तरीके से आपको पेस्ट तैयार कर लेना है। अब इसमें हम कुछ मसालों को ऐड करेंगे ताकि ये चटपटा लगे। तो इसमें यहाँ मैंने मैगी मसाला ऐड किया है। आप इसमें पास्ता मसाला ऐड कर सकते हैं, पाव भाजी मसाला ऐड कर सकते हैं। इससे इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आएगा और बच्चों को भी पसंद आएगा। साथ ही यहाँ मैंने एक चम्मच जीरा पाउडर ऐड किया है, नमक ऐड किया है, आधी चम्मच हल्दी ऐड की है, थोड़ी सी लाल मिर्च इसमें ऐड किया है मैंने। ये ज़्यादा तीखी मिर्च नहीं है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसे आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। अब इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो इसे हमने मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम एक से दो चुटकी खाने का सोडा ऐड करेंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस स्नैक्स को तैयार करने के लिए हमें इस तरह के पॉली बैग चाहिए, जो कि आपको आसानी से जब भी आप मार्केट से कोई सामान लाते हैं उसमें से आपको इस तरह के बैग्स मिल जाएंगे और इन्हें एक तरफ से कट कर लेना है और दूसरी साइड से इस तरह की एक छोटी सी होल कर लेना है। अब इसमें हम बैटर को डालेंगे। बैटर को डालने के लिए ही हमें एक तरफ से इसे कट कर लेना है। तो ये अब तैयार हो चुका है। अब इसे हम स्नैक्स को बनाएंगे। तो लेकिन सबसे पहले हम इसे ट्राई कर लेते हैं कि ये काम कर रहा है या नहीं। तो ये अच्छे से काम कर रहा है। इसे देखकर आप लोगों को लगभग समझ में आ ही गया होगा कि मैं यहाँ क्या बनाने जा रही हूँ। मार्केट में बिकने वाली ऐसे कुरकुरे जैसे स्नैक्स जो मिलते हैं, पॉकेट में आते हैं, मैं बस वैसे ही स्नैक्स यहाँ बना रही हूँ जो बिल्कुल मार्केट वाले जैसे ही लगेगी। तो अब इसे डीप फ्राई करना है। डीप फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ एक पैन लिया है और इसमें ऑयल डाल दिया है। ऑयल को अच्छा गर्म करना है और हाई फ्लेम पे ही इसे बनाना है। मैं यहाँ पे इसे कुरकुरे के शेप में इसे तैयार कर रही हूँ। आपको जिस शेप में इसे तैयार करना हो आप तैयार कर सकते हैं। मैं यहाँ पे कुरकुरे के शेप में टेढ़े मेढ़े जो आते हैं, मैं बस वैसे ही शेप देने की कोशिश कर रही हूँ। छोटा या बड़ा आप अपने मर्जी के हिसाब से इसे शेप दे सकते हैं। और टेस्ट की बात करें तो ये लगभग उन्हीं स्नैक्स की तरह खाने में लगेंगे, तो बच्चों को भी ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। इस तरह से हम तैयार कर लेंगे इस स्नैक्स को। तो इस पैन में एक बार में जितना आएगा मैंने यहाँ पे उतने कुरकुरे डाल दिए हैं।
अब इसे तलने देना है। इसे ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करना है क्योंकि ये काफ़ी सॉफ्ट होते हैं। बस इन्हें हल्का सा इस तरह से चला लेना है और ऊपर नीचे तो बिल्कुल भी नहीं करना है, ये अपने आप ही फ्राई हो जाएंगे। जब ये तैयार हो जाएंगे तो ये अपने आप ही कुरकुरे हो जाएंगे, तब इसे निकालने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो जब ये तैयार हो जाएगा तो इसका कलर कुछ इस तरीके से हो जाएगा और इस स्टेज में इसे एक प्लेट में निकाल लेना है। अब मैंने यहाँ दूसरे बैच को भी ऐड कर लिया है। इस तरीके से आप किसी भी शेप में इसे तैयार कर सकते हैं। मैंने यहाँ कुछ राउंड शेप में तैयार किए हैं। तो ये होममेड कुरकुरे बनकर रेडी हैं खाने के लिए। ये बच्चों को काफ़ी पसंद आएंगे और हमारे कुरकुरे काफ़ी क्रिस्पी तैयार हुए हैं। तो देखा आपने, हम घर पे ही कुरकुरे जैसे स्नैक्स को तैयार कर सकते हैं और ये मार्केट वाली जैसे अनहेल्दी भी नहीं होती है। तो आप इसे शाम के समय में बच्चे बड़े सभी ले सकते हैं स्नैक्स के रूप में। ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और बनाने में भी कोई ज़्यादा झंझट नहीं है। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर करना नहीं भूलिएगा। मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। तो मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ।